आज हम ब्लैक फॉरेस्ट केक बना रहे हैं और ये हाफ़ के जी का केक है, जो कि 200 ग्राम प्रीमिक्स से बेक किया है और ये chocolate प्रीमिक्स था। और अब इसको मैं कट करना बता रही हूँ, बट आज इसमें हम एक ट्विस्ट देने वाले हैं जो कि वाइट chocolate का भी ट्विस्ट होगा। और ये देखो कितना इजीली मैंने इसमें निशान लगा दिया है और ये थ्रेड से हम कट करेंगे। थ्रेड से बिल्कुल इक्वल और बहुत ही इजी कट होगा। और ये मैं पूरा दिखा रही हूँ आज इसलिए ताकि जो न्यू लोग जुड़े हैं इस चैनल से वो भी अच्छे से देख सकें कि कैसे हमने स्पंज को कट करना है और कितना स्पंज लेना है बेक करते टाइम। और अगर आप माइक्रोवेव में बेक करोगे तो 160 डिग्री पे 30 मिनट के लिए बेक कर लेना, अच्छे से बेक हो जाएगा। और अगर आप कढ़ाई में बेक करेंगे तो कढ़ाई को भी 10 मिनट प्री हीट करके और तब तक आपकी टूथपिक या चाकू जो भी आपके पास है नाइफ़ वो क्लीन ना निकले तब तक आप बेक कर लेना। तो देखिए ये हमने शुगर सिरप बना लिया है। शुगर सिरप कैसे बनता है, पानी में हमने चीनी डाल ली है। एक गिलास पानी में दो चम्मच चीनी डालेंगे तो काफ़ी रहेगा। और उससे अच्छे से हमने गीला कर लिया है हमारे एक लेयर को और इस पर हमने क्रीम अप्लाई कर ली है। और अब हम इस पर डालेंगे ढेर सारा गनाश, क्योंकि ये ब्लैक फॉरेस्ट है और गनाश का तो इसमें टेस्ट आना ही चाहिए। तो ये देखिए ये हमने इसमें खूब मतलब एक स्पून से डेढ़ स्पून तक हमने इसमें डाल दिया है गनाश और इसको अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। और ये डाल दी है हमने chocolate वाइट और डार्क कंपाउंड, जो कि हमने पहले से ही अच्छे से कट करके रखी थी, बारीक चॉप कर रखी थी। अब सेकंड लेयर रखी है, सेम हमने सेकंड लेयर पे भी रिपीट करना है। पूरा प्रोसीजर ऐसे ही सेम होगा हमारा। और ये केक बन रहा है केंद्रीय विद्यालय की टीचर हैं जो कंप्यूटर साइंस की हैं, उनके लिए ये बन रहा है केक। और अर्जेंट ये ऑर्डर आया था, हालांकि मैंने मना करने का भी सोचा था, बट ये लोग मेरे से केक बनवाते रहते हैं, इन लोगों को मेरे हाथ का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैंने ये केक लिया। तो मैंने पहले ही बोल दिया था कि मैं इस पर बहुत ओवर डिज़ाइन नहीं दे पाऊँगी क्योंकि मेरे पास उतना टाइम नहीं था। इन्होंने बोला कि हमें सिर्फ केक चाहिए और बिल्कुल सिंपल केक चाहिए, तो लेकिन हम सिंपल तो कुछ बनाते ही नहीं है कभी भी। तो इसको भी बहुत अच्छा सा एक सिंपल लुक में बहुत ही प्यारा सा एक डिज़ाइन दे देंगे, एक पैटर्न बना देंगे। तो देखो जो ये हमने डोम शेप वाली लेयर कट की थी ना थोड़ी सी, उसको भी हमने इसी में सेट कर लिया। इसी में क्यों सेट किया है, क्योंकि इससे आज हमने कोई एक्स्ट्रा डिज़ाइन नहीं बनाना है।
अदरवाइज़ हम इससे जो डोम शेप से निकालते हैं थोड़ा सा, वो उससे हम एक अलग से कुछ ना कुछ डिज़ाइन बना के लगा ही देते हैं उसमें। बट ऐसा आज हम कुछ कर नहीं रहे हैं। तो देखो साइड से भी मैं साथ साथ पैलेट नाइफ चला रही हूँ ताकि साइड से भी जो ओवर क्रीम होती है वो लग जाए और हमारा बिल्कुल इक्वल सेट हो जाए। तो इस पर भी हमने खूब ढेर सारा गनाश डाला है, chocolate डालेंगे, वाइट भी और ब्लैक भी। तो ये भी हमारा हो गया। अभी हम रखेंगे हमारी फाइनल और लास्ट लेयर। और देखो हाइट हमारे cake ने कितनी ज़्यादा ली है, मतलब ये एक मतलब हाफ के जी का cake है बट ये लग रहा है ज़्यादा ही है, लेकिन ये हाफ के जी का ही है क्योंकि इसने हाइट ना बहुत अच्छी ली है। तो इस पे भी हमने, इस पे हमने गनाश वगैरह कुछ नहीं डालना है, सिर्फ इसको शुगर सिरप से गीला करना है और क्रीम अप्लाई कर देनी है। और अब अच्छे से करेंगे हम क्रम कोट। और क्रम कोट करना ना आप लोग ध्यान से देख लेना। क्रम कोट का मतलब है क्रम्स हमारे बिल्कुल भी नहीं दिखने चाहिए, क्योंकि कुछ नए स्टूडेंट्स हैं जो मुझे सीखने के लिए बोल रहे थे, बट मैंने उनको सजेशन दिया कि पहले आप वीडियोस देखो, उससे आपको काफ़ी आ जाएगा। मैं डीपली बताती हूँ और हाँ यस मैं डीपली बताती हूँ अपनी हर वीडियो में। तो इसमें भी मैं इसीलिए बता रही हूँ ताकि अगर वो लोग इसी वीडियो को देखें तो इसी वीडियो से उनको अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये देखो ये क्रम कोट हमने बहुत अच्छे से कर लिया है। ये पूरा अच्छे से मतलब जहाँ हमारा cake दिखना बंद हो जाएगा, यानी कि हमारे क्रम्स बिल्कुल कवर हो जाएंगे, वो होता है क्रम कोट। और अब क्रम कोट करने के बाद इसको हाफ आवर के लिए फ्रिज में रखना होता है cake को, बोर्ड को क्लीन करने के बाद। तो ये हाँ अभी हाफ आवर के लिए रख दिया और अभी हम इस पे फाइनल फिनिशिंग कर रहे हैं। अच्छे से हमने चारों तरफ भी क्रीम लगा ली है और ऊपर भी बिल्कुल अच्छे से क्रीम लगा ली है। अगर आपको पैलेट नाइफ से दिक्कत होती है तो आप पाइपिंग बैग में क्रीम भर के और फिर आप अप्लाई करो, जो कि इजीली हो जाएगा। तो ये देखो कितनी अच्छे से हमने फिनिशिंग दे दी है इस पे cake पे। और मैंने अभी ना पैलेट नाइफ को थोड़ा सा दूसरी तरफ रोटेट किया है और रोटेट करने के बाद हमने एक बार और फिनिशिंग दे दी है, उससे बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आ जाती है हमारे cake में। तो ये देखिए अभी हम इस पे करेंगे पोर गनाश। तो गनाश हमने पहले से ही बना के रेडी रखा है और इसमें मैंने फ्रेश क्रीम ऐड की थी chocolate में मेल्ट करते टाइम।
मैं एक वीडियो स्पेशली गनाश की भी लेके आऊँगी क्योंकि अभी एक पिछली वीडियो पे एक मेरे व्यूवर ने ना कमेंट किया था कि हमारा गनाश ना वो जम जाता है बार बार तो वो जमता इसलिए है कि आपने उसमें फ्रेश क्रीम यूज़ नहीं की है, शायद आपने चॉकलेट को ही मेल्ट किया है, इसीलिए वो जम गया है। बाकी जमता नहीं है, गाढ़ा ज़रूर हो जाता है ठंडा होने पे तो आप उसको थोड़ा सा और गर्म कर सकते हो। तो मैं गनाश की पूरी जानकारी दूँगी आपको, स्पेशली एक वीडियो लेके आऊँगी, बट थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि मैं अभी घर आई हुई हूँ और यहाँ पर मेरे पास कुछ भी सामान नहीं है, मैं कोई सामान नहीं लेके आई हूँ। तो ये देखो, ये हमने चॉकलेट जो चॉप करके रखी थी वाइट और डार्क कंपाउंड, उसी को हम साइड में लगा रहे हैं। और ब्लैक फॉरेस्ट में मोस्टली ऐसे भी लगाते हैं और आप कोई भी डिज़ाइन दे सकते हो, बट ब्लैक फॉरेस्ट में क्या है ना, चॉकलेट अंदर होती ही है, बस वही है। और अंदर पूरा चॉकलेट का स्पंज भी होगा, चॉकलेट अंदर भी होगी, लेकिन क्रीम भी होती है। तो ये होता है ब्लैक फॉरेस्ट। तो कोई भी मनचाहा आप पैटर्न दे दो। अब ये मैंने पैलेट नाइफ से अच्छे से ये क्री इसमें क्रीम में लगा दी है। और अभी ये हमने ली है स्टार नोजल, और स्टार नोजल में जो क्रीम हमने फिल की है ना पाइपिंग बैग में, इसमें थोड़ा सा बचा हुआ गनाश मैंने ऐड कर दिया था हमारी वाइट क्रीम में, तो ये थोड़ी सी चेंज हो गई है और डार्क बन गई है ये हमारी क्रीम। तो उसी से मैंने बॉर्डर का पैटर्न दे दिया है। आप देना चाहो तो दे सकते हो, नहीं दोगे तो भी इसका लुक बहुत ही अच्छा लगेगा। अभी देखो ऊपर ये जो मैं नाम लिख रही हूँ ना, उनका नाम अन्नू है, तो अन्नू मैं जो लिख रही हूँ ये न्यूट्रल जेल है। न्यूट्रल जेल में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है, एक चम्मच न्यूट्रल जेल में मैंने दो तीन ड्रॉप पानी ऐड किया, उससे अच्छे से मिक्स किया और वाइट इसमें कलर ऐड किया है जो हमारा फूड जेल कलर है वही ऐड किया है। और पतली नोब वाले पाइपिंग बैग में फिल करके मैंने नाम लिखा है। नाम लिखना आज मैंने आपको बता दिया है अच्छे से। और ये देखो उसी से मैं पूरा पैटर्न बना रही हूँ और ये पैटर्न बन के ना बहुत ही प्यारा लगेगा। और कुछ गार्निशिंग हमने चॉकलेट से पहले ही बना रखे थे, फ़ैन वगैरह और स्टार, वो सब भी इसमें ऐड करेंगे क्योंकि हमने इसमें वाइट भी चॉकलेट ऐड की है, तो मैं वाइट का भी एक स्टार बना बना रखा है, वही अभी देखना हम इसमें सेट करेंगे। और सेट कैसे करेंगे, एक फ़ैन को मैं बीच में लगा देती हूँ और फिर दो फ़ैन को हम टेढ़ा करके लगा रहे हैं, एक का इधर फेस करेंगे, एक का उधर फेस करेंगे और अब बीच में हम इसके स्टार लगा देंगे। तो गाइज़ ये कैसा लगा आप लोगों को केक का लुक? अगर इसमें कुछ भी समझ में ना आए तो एक प्यारा सा कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हो। चैनल पे न्यू है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ज़रूर दबा लेना। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।